दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपने YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मैं लगातार आपके साथ कंधों से कंधा मिलाकर काम कर रहा हूं। आज मैं फिर आपके सामने उपस्थित हूं, जो आपकी डायरेक्ट एडमिशन की प्रक्रिया निकल कर आई है नोटिस पीएनपी की तरफ से, उसी के परिप्रेक्ष्य में मैं आज विस्तृत रूप से चर्चा करने का प्रयास आपके सामने कर रहा हूं। भैया, आपका लगातार कमेंट आ रहा है कि जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ उनका कैसे क्या होगा, तो इन सारी बातों पर मैं आपसे चर्चा करूंगा। ये भी आप जानते हैं कि मैंने शाम को एक वीडियो आपके सामने दिया हुआ था। वह वीडियो देने का उद्देश्य मेरा सिर्फ इतना था भैया, ये भी था कि वह बहुत शॉर्ट में था। उस वीडियो का सिर्फ उद्देश्य इतना था कि आप भी उस जानकारी के बारे में अवगत हो जाएं। आपके दिमाग में यह टेंशन चल रहा था कि डायरेक्ट एडमिशन की प्रक्रिया कब आएगी, कैसे आएगी, तो उसी के उद्देश्य से मैंने शाम को एक वीडियो बनाया था। चलिए, आज उसी के परिप्रेक्ष्य में मैं विस्तृत रूप से आपसे चर्चा करने का प्रयास कर रहा हूं। लेकिन उससे पहले यहाँ हमने कुछ बातें लिखा है भैया कि आज यह उम्मीद है कि डायरेक्ट एडमिशन पर मेरा अंतिम प्रहार है और अंतिम वीडियो यह है। मैं नेक्स्ट अगले दिन से कोशिश करूंगा कि आपके सेमेस्टर के दौरान जो भी बुकें हैं उन सभी के ऊपर डिस्कस करते हुए आपको आगे की तरफ ले चलें। और ये भी जानते हैं जिनका एडमिशन अभी नया-नया होगा उनका कोर्स और जो आगे एडमिशन ले चुके हैं उनके उनकी अपेक्षा आपका कोर्स पीछे रह जाएगा। तो खैर, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ से सारे सब्जेक्ट के जो है सिलेबस यहाँ से प्रोवाइड किए जाएंगे, आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। चलिए देखिए, हमने आपसे कहा भैया कि क्या मेरा ट्विटर अभियान सफल रहा। आपके सामने हमने बहुत कुछ किया आपके लिए। अगर आपको लगता है कि मैंने आपके साथ कुछ अच्छा किया है, कुछ अच्छा करने का प्रयास किया है या कुछ अच्छा करने का प्रयास कर रहा हूं, तो भैया आपसे मैं निवेदन करूंगा कि आप कमेंट बॉक्स में जाइएगा और अपने फीडबैक को ज़रूर दीजिएगा कि मैंने आपके कहे अनुसार हमने ट्विटर अभियान का आयोजन किया और आपका सहयोग भी आप सराहनीय रहा, आप भी उसमें सहयोग किए हुए हैं। तो ऐसी बात नहीं है कि मैंने अकेले ही किया है, बिल्कुल नहीं, आपका भी सहयोग बहुत अच्छा रहा। और आज उसी सहयोग का नतीजा ये रहा कि डायरेक्ट एडमिशन की डेट निकल कर आई है और वह डेट भैया क्या है कि 8 नवंबर से 8 से 13 नवंबर के बीच में आपकी डायरेक्ट एडमिशन की प्रक्रिया स्टार्ट की जाएगी। उस इंतज़ार के में आप लगातार बैठे हुए थे, आज उस इंतज़ार की घड़ी खत्म हो चुकी है। ठीक है, देखिए यहाँ लिखा गया है कि डायरेक्ट एडमिशन की डेट 8 नवंबर से 13 नवंबर के बीच में स्टार्ट की जाएगी। इस चीज़ के बारे में बहुत अच्छी तरह से आप जानते हैं। देखिए, और उस पे जो भी ऑफिशियल अपडेट निकल कर आई है उस अपडेट के बारे में मैं आपसे विस्तृत रूप से चर्चा करने का प्रयास कर रहा हूं और बगल में स्क्रीनशॉट भी लग गया है, आप वहां देख भी पा रहे होंगे। देखिए, जो शाम को वीडियो गया था उसमें स्क्रीनशॉट जो लगा था भैया वह स्पष्ट नहीं था, आप पढ़ नहीं पा रहे होंगे, तो उसके उद्देश्य से उसी सबको देखते हुए एक नया वीडियो हमने सोचा आपके सामने दिया जाए। और आज के बाद इस वीडियो का एंड होगा यहीं से और कल से आपकी बुकें स्टार्ट की जाएंगी। ठीक है, तो देखिए सर्वप्रथम ऊपर लिखा गया है कि कार्यालय सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश एलनगंज प्रयागराज, और विज्ञप्ति नीचे आप देख सकते हैं डीएलएड बीटीसी प्रशिक्षण 2021 के अंतर्गत प्रदेश में रिक्त सीटों को शत प्रतिशत भरे जाने के उद्देश्य से सीधे प्रवेश की कार्यवाही किए जाने हेतु समय सारणी। ठीक है, ये समय सारणी आपकी है कि आपका एडमिशन कैसे होगा, सारी चीज़ों का निचोड़ हमने नीचे लिख रखा है। 8 से 13 नवंबर के बीच में आपकी यह प्रक्रिया चलेगी, लेकिन अब कैसे चलेगी, क्या चलेगी, उसके बारे में आप थोड़ा सा देखेंगे। देखिए यहाँ लिखा गया है कि क्रम संख्या में आप देखेंगे कि रिक्त सीटों को, रिक्त सीटों पर अभ्यर्थी द्वारा सीधे प्रवेश के लिए निजी व गवर्नमेंट संस्थान द्वारा अभिलेखीय जांच प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण किए जाने की तिथि का पूरा विवरण इसमें दिया गया है। आप एक नंबर में देखेंगे भैया, उसमें आठ ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से तेरह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक इसमें पहला जो दिया गया है, प्रतिदिन 10 बजे से पूर्वाह्न चा दस बजे पूर्वाह्न से चार बजे अपराह्न तक आवेदन पत्र प्राप्त करना। इसका कहने का मतलब ये है कि आप जब भी अपने विद्यालय में जाएंगे, चाहे आप गवर्नमेंट कॉलेज में जाना चाहते हैं, चाहे आप डायट कॉलेज में जाना चाहते हैं, सीट वहां खाली होनी चाहिए। जहां भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं आप उस कॉलेज में जाएंगे और वहां आप आवेदन करेंगे। आवेदन करने के बाद जब आप वहां आवेदन कर दिए 10 बजे से शाम चार बजे तक, उसके बाद चार बजे देखिए दूसरे नंबर में लिखा गया है कि प्रतिदिन चार बजे से पाँच बजे तक आवेदन पत्र आवेदित अभ्यर्थी की मेरिट लिस्ट बनाकर बोर्ड पर चस्पा करना तथा प्रवेशित अभ्यर्थियों को दूरभाष व मैसेज के माध्यम से सूचित करना। ठीक है, इनका कहने का मतलब ये है देखिए कि जब आप जो है वहाँ कॉलेज में 10 बजे से 4 बजे तक जाएंगे, एडमिशन प्रक्रिया वहाँ जो भी होगी उनकी पूरी करेंगे, और 4 बजे के बाद 4 से 5 बजे के बीच में उनका जो भी नोटिस बोर्ड होगा उसमें आपका नाम अगर चस्पा किया जाता है तो आप उस, उस कॉलेज में एडमिशन के लिए एलिजिबल हैं, अन्यथा की स्थिति में नहीं है। ठीक ना। और हाँ, आप वहाँ जो भी नंबर अपना दूरभाष वगैरह कुछ जो भी दीजिएगा वह चलता रहे, ऐसा ना हो कि हम दे के चले आए और मेरा बंद हो जाए। ठीक है, तो जो भी आप कीजिएगा अच्छे से कीजिएगा, उम्मीद है कि सबका एडमिशन होगा। और नीचे देखिए तीसरे नंबर में क्या लिखा गया है, प्रतिदिन प्रवेशित अभ्यर्थियों का प्रवेश वेबसाइट पर लॉक करना होगा। इनका क्या, ये आपका काम नहीं है, इससे आप घबराइएगा मत। यह जो भी काम है वह संस्था का है, वह संस्था करेगी, इसके चक्कर में आप मत रहिएगा। और नीचे देखिए नोट में क्या लिखा गया है, नोट में लिखा गया है, डीएलएड प्रशिक्षण डीएलएड प्रशिक्षण 2021 प्रवेश चरण प्रक्रिया के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करने वाले स्टेट रैंक एक से दो लाख चालीस हज़ार एक सौ चौवन तक के समस्त अभ्यर्थियों को प्रथम चरण में प्रशिक्षण संस्थान विकल्प भरने का अवसर प्रदान किया जा चुका है। अतः प्रवेश प्रक्रिया के द्वितीय चरण में आरक्षित विशेष आरक्षण के अतिरिक्त प्रवेश उपलब्ध न होने की स्थिति में सीटों को शत प्रतिशत भरे जाने के उद्देश्य से आरक्षित विशेष आरक्षण श्रेणी के रिक्त सीटों को आर अनारक्षित श्रेणी की सीट पर आप परिवर्तित करते हुए सीधा डायरेक्ट एडमिशन प्रवेश प्रक्रिया दी जाएगी। देखिए, कहने का मतलब ये है कि जैसे ये कह रहे हैं कि इनके जो भी एक लाख से एक से और दो लाख दो लाख चालीस हज़ार एक सौ चौवन तक की समस्त जितने भी अभ्यर्थी हैं, वो सभी अभ्यर्थी अगर जो काउंसलिंग प्रक्रिया से छूट गए हैं वो अपना डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन इसमें एक कंडीशन रखी गई है, आप नोटिस पढ़ लीजिएगा, मैं पूरी नोटिस को आपके सामने यहाँ रखा हूँ और आप देख रहे हैं, मैं पूरी नोटिस को नहीं पढ़ूँगा चूँकि समय की बर्बादी होती है। इनका कहने का मतलब ये है, जैसे आपने जब एडमिशन प्रक्रिया किसी कॉलेज में ले लिया है और आप दोबारा लेना चाहते हैं तो उस कंडीशन के लिए आप योग्य नहीं हैं। आपका एडमिशन एक बार हो गया है तो वहीं आपको रहना होगा, आप दोबारा एडमिशन नहीं ले, ले सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है कि ये सारी बातें आप समझ रहे हैं। और लास्ट में एक बात और आपसे मैं शेयर करना चाहूँगा, भैया जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ था उनके लिए विडंबना है, उनके लिए समस्या ये है कि इस जो नोटिस यहाँ आपके सामने लगी है इसमें कहीं भी आपके जो विदाउट रजिस्ट्रेशन वाले हैं उनका जिक्र नहीं किया गया है, इसलिए उनके बारे में कह पाना बहुत मुश्किल है। या मेरी ही बात नहीं है, मैं किसी की भी बात कर रहा हूँ, उनका ये बता पाना मुश्किल है कि उनका एडमिशन होगा ही। ठीक है, देखिए मुश्किल की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ, जैसे अगर इसमें कहीं भी उनके एडमिशन के बारे में जिक्र किया गया होता तो सारी चीज़ें स्पष्ट हो जाती, लेकिन भैया इसमें कहीं भी आपके एडमिशन के बारे में कुछ नहीं कहा गया है, इसलिए मैं अपनी तरफ से ऐसी कोई भी भावनाओं को व्यक्त नहीं कर सकता जिसमें पता लगा मैं अभी कह दूं भैया कि आपका एडमिशन होगा और ना हुआ तो मैं गलत हो जाऊंगा, इसलिए मैं इसके बारे में कुछ नहीं कहूँगा। अगर कोई भी न्यूज़ या अपडेट निकल कर आती है पीएनपी की तरफ से, वैसे अब उम्मीद तो नहीं है लेकिन फिर भी कोशिश किया जाएगा, अगर कुछ अपडेट निकल कर आती है भैया तो आपको भी सूचित किया जाएगा। लेकिन मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा, आप उस कॉलेज में संपर्क कीजिएगा जहां भी आपको एडमिशन लेना है या आप लेना चाहते हैं, उनसे पूछिएगा कि मैंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो क्या मेरा जो है एडमिशन हो जाएगा। वो जैसा कहते हैं वही आप करिएगा, अन्यथा की स्थिति में आप स्वयं अपनी इच्छा के मालिक हैं। ठीक है, और हाँ एक चीज़ मैं और आपको बताना चाहूँगा, आप पूछ रहे थे कि मेरी रैंक कितनी है, क्या मुझे डायरेक्ट मिल जाएगा।
देखिए, इसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा, जिनकी रैंक भैया 20, 25, 30 हज़ार रैंक है, उनको डाइट मिलना मुश्किल है, चाहे आप डायरेक्ट एडमिशन की प्रक्रिया में हैं या आप जो है काउंसलिंग किसी भी माध्यम से आप लेते हैं, तो पहली वरीयता जो होगी, जिनका रैंक भैया दस हज़ार के नीचे होगा या पंद्रह हज़ार होगा, जो भी होगा, सीटों के अकॉर्डिंग यह डिपेंड करता है कि जैसी भी होगी, तो जिनकी रैंक थोड़ी सी कम होगी उन्हीं को डाइट में प्रवेश दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपकी रैंक जो है दो लाख है और आप चाहते हैं कि मैं डाइट में एडमिशन ले लूं, तो ऐसा नहीं होगा। क्यों, भले से ये डायरेक्ट एडमिशन हो रहा है, लेकिन यह कंडीशन नहीं आएगी कि आपकी रैंक दो लाख है तो आपको डाइट में एडमिशन हो जाएगा, कदापि ऐसा नहीं होगा। खैर, अगर आप चाहते हैं चेक करना तो आप चेक भी कर सकते हैं, लेकिन जहां तक उम्मीद है कि यह कंडीशन नहीं आएगी कि दो लाख रैंक वाला स्टूडेंट जाता है डाइट में एडमिशन लेने। नहीं, जिनकी रैंक अच्छी है, जो, जो डाइट के योग्य हैं, उन्हीं का एडमिशन डाइट में दिया जाएगा। अन्यथा की स्थिति में जैसे होता है कि हम डाइट के चक्कर में रह जाएं और पता लगा ये भी हाथ से निकल जाए, ठीक ना, तो आप इसके चक्कर में मत रहिएगा भैया, आप संपर्क कीजिएगा, अगर हो जाता है तो ठीक है, अन्यथा की स्थिति में अगर आपका उद्देश्य है, आपका ध्येय है टीचर बनना, तो आप किसी भी प्राइवेट कॉलेज से अपने नज़दीकी या कहीं से भी जहां से आपकी इच्छा कर रही है, आप वहां से डीएलएड में एडमिशन आप अपना करवा लीजिएगा और शिक्षक बनने की श्रेणी में आप चले आइएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि सारी बातें आपको समझ में आ रही होंगी। और रही बात आपके कोर्स की, तो सारे कोर्स का सिलेबस यहाँ से स्टार्ट किया जा चुका है और अनवरत कल से दिया भी जाएगा। उम्मीद है कि सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। तो अगर वीडियो पसंद आया है और अगर आपको लग रहा है कि मैंने कुछ आपके लिए अच्छा किया है और कुछ अच्छा करने का प्रयास कर रहा हूं, तो भैया वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो थैंक्स, धन्यवाद।